हेलो दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक जानकारी जो कि काफी लोग जानना चाहते होंगे तो मैं BS4 और BS6 क्या होता है उसके बारे में एक information लाया हो छोटी सी तो काफी सारे लोग देख रहे होंगे आजकल की BS6 गाड़ी के आरी हैं जाहतर आजकल मार्केट में और आपने देखा होगा कि BS4 पहले आया था अभी आपने देखा होगा कि BS4 बंद हो गया है तो आपने देखा होगा कि BS2, BS3, BS4 और BS6 यहां पर अभी तक आ जुका है हमारे भारत में तो इसमें सब्सक्राइब आपने देखा होगा कि BS जो है वो कॉमन है तो BS क्या होता है मैं आपको बताता हूं भारत स्टेज एमिशन स्टेंडर्ड को सन 2000 में इंट्रिट्यूज किया गया था यह वो एमिशन स्टेंडर्ड है जिसे की केंद सरकारत द्वारा सेटप किया गया है इंद्यन से निकलने वाले पॉल्यूटेंट को नियंतर करने के लिए तो अब आप लोग सोत रहे होंगे कि भारत एमिशन स्टेंडर्ड है क्या चीज और यह कहां से आया हुआ है तो मैं इसकी थोड़ी सी डिडेल आपको बताता हूं यूरो नॉम्स के हिसाब से यानों को पॉल्यूटेंट छोड़ने की एक मैक्सिमम लिमिट होनी चाहिए पॉल्यूटेंट जैसे सी ओटू नाइड्रोजन ऑक्साइड सेलफर और सस्पेंड़ पर्टिकॉलर मेंटर यदि कोई यान अपने निर्धाने लिमिट से ज्यादा क्याई निर्धा पॉल्यूटेंट तो यसे यूरोग में नहीं बेचा जा सकता है तो यह उलूक्स होत जिसे की भारत इस्टेज ने अपनाया है नाम से अब वह है घॉर 노래 देखा कि हमने 20 करके वह वहीं已经 हूं से लिया है वह हमारे हो दिखा कि थे durum हैं ने कि NHL लिया है वह एभरत में आजीक है तो अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे हमने लिया है यूरो नॉर्म से और अपने बीएस फोर को कैसे रिफ्रेंस लिया है और कब-कब यह आया हुआ है तो चलिए देखते हैं तो एमिशन स्टेंडर्ड इंडिया में जब आया तो 2000 में इंट्रड्यूस किया गया था और जो की रिफ्रेंस हमने लिया ने ने immersive से तो उसके बाद वी जस तू आया जोंकि यूरू से हमने रिफ्रेंस लिया था और топ और धाड्यूस किया गया से क्यों में चीर्डैन्यूस किया गया गया निसके बाद ऑ्य statement और में चीनटraitu कि कोई की वजे से उसे इसकीप किया गया था और यहां पर सीथा बीज इस आ गया वो यूरो जैसे लिया है यूरो शिक्ष पिया और इसे 2020 में इंट्रिवीच किया गया तो अभी देहारे हैं याप जो है वह श्किप कर दिया था वीच मेर नहीं आया है आप सबी लोग के इस तो अभी मैं आपको बताता हूं कि बीएस फाइफ क्या है चौथा नॉम्स बीएस फोर 2017 में पेस किया गया था और बीएस थ्री और बीएस फोर की जब सुर्वात हुई थी तो उनके बीच में देजी हो गी थी इस वज़े से बीएस थाइफ के मांडंडों के बजाए सीधा सिक्स का सर्जन लाना पड़ा तो अभी आप देख सकते हैं मैं पीपेटी में वहीं चीज दिखी हुई है तो बीएस थ्री और बीएस फोर जब आई थे उनकी सुर्वात थोड़ी सी देर में हो गई थी जिस मेंसे हम लोगों को बीएस थाइफ स्किप करना पड़ा और इन दोनों में डिफ्रेंस क्या है तो सब्सक्राइब आपको बताता हों कि चीजिए फोर और ट्रोजन ऑक्साइड का लिए जिए और इंजन की बात करें तो इसके लिए सिसिएट परसेंट कम है तो यह एक डिफ्रेंस है यहां पर बीएस पॉर और बीएस इसक्स में इसके अलावा डिजल इंजन के हाइड्रोकारबन प्लस नैट्रोजन ऑक्साइड की लिमिट जो है वह 43 परसंट की गई है और पर्टिकुलिल मेंटर लेवल की लिमिट जो है 82 परसंट कम की गई है तो ब इसना डिफ्रेंस है दोनों के बीच में आपका जो नैट्रोजन ऑक्साइड है और पर्टिकुलर मेंटर है वह अलग-अलग आपके कितने कम हो रहे हैं बीएस फोर और बीएस इक्स के मुकाबले तो बीएस इक से उतना बहतर है दोनों में से आप देख रहे हैं आप लोग इस पर्टिकुलर मेंटर जो होते हैं वह ऐसे कार्बन वाले गैसे होते हैं जो कि हमारे यहां पर एट्मोसफेर में पॉलिशन पहलाते हैं बहुत जादा और जिनसे इतरह की बीमारी पैदा कर सकते हैं तो ऐसी कुछ गैसे होती है तो वह भी इंजन से निकलती है तो उसे दोस्तों क्या आप लोगों को पता है हमारे इंडिया में सबसे पहले टू विलर बिए 6 कौन सा आया था तो नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूं होंडा एक्टिवा 125 सबसे पहली गाड़ी है टू विलर में जो की बिए 6 से यहां पर आई है भरत में और अगर हम 4 वि दोस्तों तो यह जानकारी कैसी लगी आप लोगों आप जरूर से मुझे कमेंट करके बताईए और यही सब था ब्यास फोर ब्यास इस और जो भी यहां पर आप लोग डिफ्रेंस जानना चाहते थे या फिर ब्यास विए 6 क्या चीज़ है वो जानना चाहते थे उसमें यही जानकारी लेकर आया था एक चोटी सी तो चैनल को ज़रूर से सस्क्राइब कर देजिए और शेर करिए अपने दोस्तों के सामझ दोस्तों अगर आपने शेर डोस्तों के साथ तो तूरंत करिए और बाइल आईकन का करें